दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम दोस्तों ACDS यानी army college of dental science से संबंधित महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे। दोस्तों बार बार स्टूडेंट्स के फ़ोन आ रहे हैं। दोस्तों मैं भी आर्मी बैकग्राउंड होने के कारण दोस्तों मुझे भी लास्ट ईयर ये कॉलेज अलॉट हो चुका था, पर मैंने इंटरेस्ट नहीं लिया। तो दोस्तों हर स्टूडेंट को वही बात एक्सप्लेन करने से अच्छा मैंने सोचा कि एक वीडियो बना के आपको अपलोड कर दूँ। एक्चुअली फ्रेंड्स, अभी आपको पता है कि आप सभी जो इसमें जाना चाहते हो मैक्सिमम स्टूडेंट आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, उनके फादर आर्मी में। और मैं मानता हूं दोस्तों आर्मी में एक लिमिटेड पेमेंट होने के बाद, लिमिटेड सैलरी होने के बाद स्टूडेंट्स आपके पेरेंट्स का इतना बजट नहीं होता कि वो अपने सपने को पूरा करने के लिए आपको एमबीबीएस के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन दिला पाएँ, क्योंकि वहाँ मिनिमम से मिनिमम सत्तर लाख रुपए से पैकेज स्टार्ट है। इसके रिगार्डिंग दोस्तों एक करोड़ तक जाता है। और दोस्तों आपके इतने अच्छे नंबर है नहीं कि आपको गवर्नमेंट सीट अलॉट हो जाए तभी आप ये वीडियो देख पा रहे हैं, क्योंकि ACDS में वही स्टूडेंट जाने की सोचता है जो नीट के army college of medical science Delhi तक भी उसकी रैंकिंग नहीं पहुंच पाती है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, हालांकि आप सभी इस बात को जानते हैं, लेकिन एक बार कहते हैं ना अलर्ट करना, मैं आपको अलर्ट करना चाहता हूं कि ACDS जो कॉलेज है उसमें दोस्तों आपकी फ़ीस लगभग लगभग तीन लाख से तो ऊपर ही है पर ईयर की, ये मिनिमम। इसके अलावा दोस्तों अपन आप रहना खाना माने तो चार लाख सवा चार लाख रुपये आपका पैकेज पहुंच जाएगा। तो टोटल अगर फाइव से मल्टीप्लाई करें तो दोस्तों सोलह लाख से सत्रह लाख रुपये आपका पैकेज पहुंच जाएगा। इसके अलावा दोस्तों AFMC में अगर आप जा डायरेक्ट अगर आपका एडमिशन हो जाता तो AFMC से आप डायरेक्ट आर्मी ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ACDS और ACMS Delhi इन दोनों कॉलेजों में ये सुविधा नहीं है कि अगर आपका इनमें कैसे भी एडमिशन हो जाता तो आप डायरेक्ट आर्मी ज्वाइन कर सकते हो। ये सिर्फ आपको पाँच साल का डिप्लोमा डिप्लोमा करा के आपको फ्री कर देंगे। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि दोस्तों जब अपन सत्रह अट्ठारह लाख पंद्रह लाख सोलह लाख रुपए खर्च कर रहे हैं तो इससे अच्छा दोस्तों आप MBBS करो। अब MBBS में ये स्थिति है कि सर MBBS में तो साठ सत्तर लाख से कम MBBS नहीं होती इतने नंबर पे। तो फ्रेंड्स ये जो सिचुएशन अब मैंने यहाँ तक आपको बताई है, ये सिचुएशन लास्ट ईयर मेरे साथ थी। मैं भी आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूँ, मुझे भी ये कॉलेज अलॉट हो गया। तो दोस्तों अभी आपको पता है सुप्रीम कोर्ट का रिजल्ट आया था, उसमें स्पष्ट उन्होंने कहा है कि आप किसी भी कंट्री से किसी भी दुनिया के कोने से MBBS करो, चाहे वो एम्स दिल्ली हो या इसके अलावा आप जिस स्टेट में आप रहते हो उसका टॉप कॉलेज हो या आउट ऑफ इंडिया हो, सबको नेक्स्ट का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट के एग्ज़ाम की वजह से पहले वो MCI के नाम से हुआ करता था, स्टूडेंट आउट ऑफ इंडिया नहीं जाते थे। तो अगर आप यहाँ सोलह सत्रह लाख रुपए खर्च कर रहे हो तो दोस्तों बाईस तेईस लाख रुपए में अगर आप आउट ऑफ इंडिया से MBBS कर लेते हो तो उसमें कोई बुराई नहीं है। ये मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है कि एक डेंटल डॉक्टर और MBBS डॉक्टर में मार्केट में अभी कितना अंतर है, ये आपको समझदार हो। तो मैं ये वीडियो इसी पर्पज़ से मैंने आपको बताई है कि मैं आपको समझा सकूं। अगर दोस्तों आप पैसा खर्ची कर रहे हो तो उसको सही जगह लगाओ जिससे कि आपका भविष्य और अच्छा बन सके।
हालांकि अगर आपको डिग्री मिल जाएगी तो डेंटल भी इतना ख़राब स्कोप नहीं कह सकता, अच्छा स्कोप है, लेकिन दोस्तों इसमें बाद में गवर्नमेंट पोस्टिंग होने में बहुत ज़्यादा आपको संघर्ष करना पड़ेगा। और आप जानते हो पाँच साल बाद कंपटीशन क्या होगा। अभी आप एवरेज स्टूडेंट हो तभी आप ACDS के चक्कर लगा रहे हो या फिर इसमें एडमिशन लेना चाह रहे हो। आप इंटेलिजेंट या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते तो दोस्तों आपको गवर्नमेंट सीट मिल गई होती। और जो स्टूडेंट का लेवल ये इस टाइम में वही पाँच साल बाद रहेगा, तो आपको दोस्तों पोस्टिंग होने में बहुत समस्या होगी। तो मैं आपको बस यही सजेस्ट करना चाह रहा हूँ, अगर आप इसमें एडमिशन करा रहे हो तो इससे अच्छा दोस्तों आप आउट ऑफ इंडिया चला जाओ। मेरे साथ भी ये स्थिति थी लास्ट ईयर दोस्तों, मैं तो आउट ऑफ इंडिया चला गया, कजाकिस्तान से एमबीबीएस कर रहा हूँ, सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। तो जो डिसीजन मैंने लिया है वही दोस्तों मैंने आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर किया है। इसके रिगार्डिंग दोस्तों अगर आप मेरे से पूछना चाहते हो कि कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा, आपके कॉलेज की फ़ीस क्या है, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको स्क्रीन पर नंबर दे देता हूँ, जिससे कि आप मेरे से डायरेक्ट बात कर सकते हो। मेरा नंबर दोस्तों seven three five seven two two one two और टू फोर दोस्तों ये नंबर है। आप इस पर इसके रिगार्डिंग और अपडेट ले सकते हो। दोस्तों मैं बेसिकली राजस्थान का रहने वाला हूँ और जो मैंने डिसीजन लिया वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। आप खुद समझदार हो। और एक्चुअली दोस्तों आपके फादर आर्मी में तो जाहिर सी बात है, पढ़ी लिखी फैमिली या फिर एजुकेटेड फैमिली से आप बिलोंग करते हो, तो एमबीबीएस और ADS डेंटल में पहले आप डिफरेंट करना, फिर पैसे में डिफरेंट करना, फिर पाँच साल बाद दूरदर्शी सोच रखना कि अपना पाँच साल बाद स्टेटस क्या होगा क्या नहीं होगा, तो इन सब बातों पे विचार करना दोस्तों आपके कैरियर का मामला है। छोटी सी, कई बार छोटी सी लापरवाही है, छोटी सी पैसे का लालच या सूक्ष्म जिसको सोच कहते हैं कि मेरा बेटा विदेश कैसे जाएगा, ये क्यों। दोस्तों एमबीबीएस डिग्री बहुत बड़ी डिग्री है, कुछ चीज़ों से समझौता भी करना पड़ता है, कई जगह एफर्ट भी लगाने पड़ते हैं दोस्तों, थोड़ा सा पैसा भी ज़्यादा हो सकता है दो चार लाख, लेकिन आपको डिसीजन सही सही डायरेक्शन में लेना है। और जो मैंने अपनी लाइफ से या फिर जो चीज़ मैंने सीखी दोस्तों वो बात मैंने आपको बता दी है इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि इतने फ़ोन आते हैं मेरे पास दोस्तों, हर स्टूडेंट को एक बात शेयर करना, बार बार वही बात बताना तो थोड़ा सा मुझे भी ऑकवर्ड लगता है, इसलिए मैंने वीडियो के माध्यम से अपनी पारदर्शिता आपके साथ शेयर कर दी। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग कोई भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे से बात कर सकते हैं या फिर मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।